करने का क्योंकि अगर आप 3D सौट्स ओवर ले यूज करके अपने सौट्स को अपलोड करोगे तो बंदे जाहिर सी बात है कि आपके वीडियो पर जरूर रूखेंगे एंड आपका कॉंटेंट सही रहेगा तो आपको सब्सक्राइब करके भी जाएंगे तो आज के वीडियो है वो इविल्स गेमर एफफ है तो आप उनके चैनल को जाकर चेक आउट कर सकते हो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे रहा है सो लेट्स पिंग इस वीडियो तो गई सबसे पहले आप लोग को अपने पिक्सलाइब एप्लिकेशन में जाना है एंड जो भी आपका जे गेम आप भी क्रेट कर लो ठीक है तो फिर यहां पर हम चलते है अपने जो हमारे सोचल सबटन से वह हम यहां पर एड करेंगे जिसके लिए हम अपने यूजर ले नेम यहां पर हम एड कर लेते है तो देख लो मेरा इंस्टाग्रम का एडिया सटेक्स लैस आप लोग मुझे आप लोग देख लेना अचाए से अंडCR्च वाली प्रोसेस मैंने थोड़ा धी रखिया है ताकि आप लोगो अच्छे सा समझ में आ जाया है मैं नहीं चाहता कि आप लोगो को कोई भी दिक्कत या परेशानी हो तो आप लोग अच्छे सा समझ लेना वीडियो का आ राम से यहां पर एक background हम add करेंगे and background में यहां पर gaming wallpaper ले लेते हैं and उसको भी आप लोग same जो भी color में आपको देना हो वो color आप लोग यहां पर कुछ इस तरीके से add कर सकते हो एक प्रोसेस को आप अराम से देखना मैं सभी चीज अच्छे से आपको clear कर चुका हूं इस video बें तो video करना अपने लोग create करेंगे अब यहां पर photo like empty layer एक create करते हैं and कुछ इस टाइप का आप लोग से यहां पर create करोगे जो यहां पर banner है वह आप लोग करोग देख लोग जो भी color आप लोग को यूज करना मैं नहीं बोलूगा कि आप लुग ब्लू कर एक एपक लूज करना मैं यहां पर blue यूज करूगा इसकी आप लोग सकते हो code यहां पर सब कुछ मैंने देखा दिया है तो सेम चीज अब यहां पर सोच रहों कि यहां पे करते हुए जाएगा देख लेना यार बहुत ही कमाल की वडियो है ठीक है अब यहां पर आपको एक पैक में आपको इस तैप का भी मिलिया होगा शेप आप लोगों से क्या करना है कि इसे आपको लेफ्ट साइड राइट साइड और बॉटम साइड पर इस तरीके से से शेप क आपको मर्ज कर लेना है ठीक है फिर MPT लेयर पर जाएंगे एंड यहां पर हम अपने टेक्स को एड कर लेते हैं देख लो अगर टेक्स्ट के फॉंड को आप लोग अगर दिक्कत है तो आप लोग कोई और भी यूज कर सकते हो आपके जो अच्छे होगी बट यहां पर मैं एड क्रदियाय और टेक्स को क्या करेंगे यहां पर इसकी जो देखलो यहां पर टीक है तो हम बटन की आघर के के अलग-अलग कर सकता है उनके उपर है किसके यहां पर देख लो यहां पर कुछ इस तरीके से selection क्रेट करेंग zul did करेंग निव था इनाकिर करें बाद यहां पर हम सारे मितलब 22$ को एक साथ करके यहां पर अलग करेंगेस अब करेंग्जी समय पर आपक कि यहां पर वेट फॉर एंड को आप लोग इस तरीके से आप लिख लेना and फॉर है न उसको यहां पर फॉल कर देंगे एक कुछ इस तरीके से सब को आप लोग अलग करते जाना ताकि हम लोग को एनिमेशन करते टाइम ना कोई भी दिक्कत परेशानी ना हो ठीक है यहां पर फॉर इंड हो गे हमारा एंड इसमें क्या करना डॉप शैडव आपको ब्लू कलर की दे देनी है डीप ब्लू देना ठीक है यहां पर अराउंड इसकी कोड है 210 या 215 का राउंड है तो सभी पर हम यहां पर इसकी डॉप शैडव एड कर देते हैं एंड जोनातन वाल एड कर लेना आपको कुछ इस तरीके से ठीक है ताकि थोड़ा सा साइन आ जाएगा मस लगे का देखने में एंड देख लो यार बनने के बाद कितना ओपी सा लगेगा को टेंसन वाली बात नहीं है ठीक है देख लो यहां तक हमारी चीज़े कंप्लिट हो चुके हैं और भ एक नट यहांपर मैंने रेडियेज कम कर लेता हूं एंड कुछ इस तैप से यहांपर कर दे दिये तो आप लोगो यह चुन करने की ज़रौत नहीं है एंड यह चीज मैंने यहांपर आपको देदिया ताकि आप लोगको जादा दिकत यह जादा आपके लिए टाइम ना ल है क्योंकि सबका सीम हो जाएगा ना तो आप लोग कुछ और डिजाइन भी क्रिएट कर सकते हो यहां पर यहां पर हम क्या करेंगे कि देख लो एक मिनट डी सेलेक्ट कर लेते हैं यह हम जो हमारा आइकन है ना देख लो हम दोनों साइड में यहां पर कालते हैं। अब यहां पर क्या करते हैं कि हापी फेस्बहूक, इंस्टेग्राम, ट्विटर यहर चीशिश कभी आपको यह पर estas डिज यहां पर अपर कुछ इस तरह के यहां पर एड़ कर रहा हूं and इसकी जो कलर होगी ना यह हम ब्लैक कलर के रखेंगे ताकि थोड़ी सी वीजिबल नहीं हो पाता ब्लू जो शाइनिंग होता है तो इस चीज पर आपको रख लेना है and आपको उसके आइकन के साथ यहां पे मर्ज कर लेना है ताकि आपको दिक्कत नहीं ह अब यहां पर फोटो लेयर पर जाना है and जो भी आपका यूजर आइडी होगा ना वह आपको इधर एड कर लेना है देखो वाइड कलर वीजिबल नहीं हो पा रहा है उस पर इसलिए हम यहां पर ब्लैक कलर इसमें एड कर रहे है तो यहां पर हम अपने इस टेक्स्ट को अ मेरे विबसाइट पर ठीक है तो देख लो यहां पर इंस्टाग्राम और यूटूब मैंने एड कर लिया है and almost हमारा सभी चीज़ कंप्लेट हो चुका है एनिमेशन देना अब यहां पर क्या करना है कि आप लोग को एक एक करके सभी को सेव करना है ताकि हम काइन मस्टर में हम सब्सक्राइब कर लेके तो जो आपको सबको हाईड कर लेना और हाइड करने के बाद यहां पर क्या करना है आप लोगको एकमिनट हैड कर लेते हैं यहां पर आपे आपको सेफ कर लेके तो यहां पर अब हम आते हैं अपने काईड मास्टर एप्लिकेशन में 9 इस्टू 16 रेशियो अवल आपको यहां पर चूज करना है ठीक है एंड हम उसके बात क्या करेंगे कि यहां पर हम एनिमेट करेंगे सभी टेक्स्ट को एंड अपने 3D ओवरले को क्रियेट करेंगे ठीक एक सेकेंड के लिए एंड आउटनीमेशन करेंगे इंड दया ठीक है तो इस तारीके से वो हम उपन नीचे आएगा ठीक है अब इस इसे लेगर को हम डुपलीकेट करके इसकी नीचे वाले लेयर को हम रिएट करेंगे तो इसके लिए हम इन्धी हमएने में इंट स् kernel जो राइट साइड वाली टेक्स्ट है ना देखलो जैसे एन राइट साइड की टेक्स्ट है इसमें हम इंटर स्लाइड राइट आउट अनिमेशन करेंगे और इसकी सेकेंड टू रखेंगे एक एक चीज़ ध्यान से देना क्योंकि मैं अगर मालनों गलती से कुछ गलत भी ब हमने जागन जाए उधर साइड वाली टेक्स्ट हम क्या करना करते है इसां वी टेक्स्ट एक डेफोच डैट शनली डेखे न निकाल रहते हैं तो इंटरर-खेंड आथे मंस्खकात दैख लिंगे तो देख लों वीडियो जटेते आप को समाझ में आ आगया होगा कि आशी ह आप लोगो दिक्कत होगी टेक्स्ट एड करने में बट वीडियो को आप लोग देखोगे आराम से तो वो चीज आप समझ जाओगे ठीक है अब देखलो यह मैंने दोनों बीस जो मैंने एड किया ना जिस पर हमारी टेक्स डिस्प्ले करेंगे वह चीज मैंने एड कर दिया नहीं किया है अब वेट फॉर इंड पर हम क्या करेंगे कि इन एनिमेशन इंटर स्लाइड अप या पॉप उपन डालेंगे ठीक है पॉप अइड कर लेते है इसमें भी आपको कुछ एनिमेशन दे देना है याद रहे जो भी एनिमेशन आप एड करना ना वो किसी एक के उपर नाये ऐसा ना हो कि उसके उपर आ रहा है तो देकने में वह भीकार से लगेगा आप लास्ट में मेरा देखना कोई भी चीज किसी को उपर से कर रहोगा, ठीक है, अब यहां पर देखलो यह arrow है, arrow पर यहां पर हम key भी एड करेंगे, लेकिन अगर आपको key add नहीं करना होगा, तो वो भी आप नहीं कर सकतो हो, बट यहां पर मैं key add करके आपको दिखा देता हो, कुछ इस तरीके से, यहां पर इस तरीके से यहाँ पर key add करेंगे देखो यह key add करना थोड़ा arrow पर ना मुश्किल हो रहा था जिसके वज़े से मैंने छोड़ दिया कि नहीं की वाले रहने देते हैं यहाँ पर हम इसमें animation डाल देंगे in animation and out animation तो यहाँ पर थोड़ा सा जिनको key add करना ना उनके लिए मैं दिखा देता हूँ कैसे key add होगा ठीक है देखो कुछ इस तरीके से key add हम कर सकते हैं तो यहाँ पर मैंने key add छोड़ जया था तो इसमें in animation हम यहाँ पर डालेंगे wipe right ठीक है sorry wipe left डालेंगे and out animation wipe right डालेंगे ठीक है और सबका time एक एक सेकंड ही रहेगा तो सेम यहाँ पर जो हमारा right side वाला जो arrow तना उसमें भी आपको यही चीज़ करना है तो यह चीज़ आप देख लेना अब यहाँ पर हम करेंगे यहाँ पर अपने जो socials बटन्स है उसको हम यहाँ पर add करेंगे और इसे हम उपर side में कुछ इस तरीके से place कर लेंगे और उसके उपर text भी हम यहाँ पर add कर लेते हैं तो text add करने के बाद हम यहाँ पर क्या करेंगे कि उसमें हमें inter slide right और sorry wipe right and wipe left add करेंगे हम अपने text में कुछ इस तरीके से and text को देख लो कहाँ से start करना है सायद एक second के बाद से आपको start करना है तो यह चीज आप अच्छे से वीडियो को देखना सब चीज अच्छे से समझ में आ जाएगा आपको तो यहाँ चीज हमारा complete हो चुका है and almost हमने सभी चीज़ों को complete कर लिया है लेकिन यहाँ पर एक चीज हमारा बाकी है आपकी आपकी जो भी मंचे आप जिस पर भी करना चाहों आप कर सकता हो ऐसा है यहाँ पे इस तरीके से जपर बाद आप लोग को थोड़ा सा और फढ़ा कर देना है अपर कर देना है जो beach वाले एरिया पे आ रहा है उस पर हम green screen ड्रीन एडि करेंगे तो कुछ इस तरीके से black पहले आपको एक page लेना है उस पर green color आपको कर देना है इस तरीके से आपको यहाँ पर भड़ा कर लेना होगा अपने जो text जहां पर आपको frame है उस पे इस तरीके से कर लेना है तो देख लो हमारा कुछ इस टाइब से हो जाएगा यहाँ पे 3D कारेक्टर और कितना ओपी सा लग रहा है देख रहो ना बहुत ही बनियाद चमक रहा है हमारा पोसाइडन यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे पीछे एक दो चीज़े और एड करना चाहो तो आप कर सकते हो बाकी यहाँ तक तो ओपी सा है तो आज के वीडियो बस इतना ही था मिलते आप से नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए ठाटा बाबाई एंड टेक केर